दोस्तों तो चलिए आज हम लोग पढ़ने वाले हैं 19 दिसंबर का करंट अफेयर्स। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने किस आईआईटी के उनहत्तरवें दीक्षांत समारोह में भाग लिया? ऑप्शन ए में है आईआईटी दिल्ली, ऑप्शन बी में है आईआईटी मुंबई, सी ऑप्शन में आईआईटी कानपुर, डी ऑप्शन में है आईआईटी खड़गपुर। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों option number D, IIT Kharagpur. Next question है दूसरा नंबर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस अवसर पर स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन 2023 के ग्रैंड फिनाले के प्रतिभागियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करेंगे? ऑप्शन ए में है गणतंत्र दिवस, बी ऑप्शन में है India innovation summit, C option में स्मार्ट इंडिया दिवस, डी ऑप्शन में है युवा उद्यमिता सम्मेलन। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा option number C, smart India दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है तीसरा नंबर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के वाराणसी में आज कितने करोड़ रुपए से अधिक की विकास परियोजना की आधारशिला रखी? ऑप्शन ए में है चौदह हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए, बी ऑप्शन में सोलह हज़ार सात सौ पचास करोड़ रुपए, सी ऑप्शन में इक्कीस हज़ार तीन सौ करोड़ रुपए, डी ऑप्शन में उन्नीस हज़ार एक सौ पचास करोड़ रुपए। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उन्नीस हज़ार एक सौ पचास करोड़ रुपए। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौथा नंबर, केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने भारत के किस सौर मिशन का उल्लेख किया है और इसके गंतव्य लैग्रेंज लैग्रेंज पॉइंट वन कब पहुंचने की उम्मीद रखे उम्मीद है? ऑप्शन ए में है सूर्ययान जनवरी के दूसरे सप्ताह, बी ऑप्शन में आकाश सूर्य मार्च के आधिकारिक शुरुआत, सी ऑप्शन में सौर संवाद फरवरी के आधिकारिक शुरुआत, डी ऑप्शन में है आदित्य एल वन फरवरी के पहले सप्ताह। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा option number D, Aditya L one फरवरी के पहले सप्ताह। नेक्स्ट क्वेश्चन है पांचवा नंबर, केंद्रीय वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री श्री पीयूष गोयल और ओमान सल्तनत के वाणिज्य उद्योग और निवेश संवर्धन मंत्री श्री कैसे बिन श्री कैस बिन मोहम्मद अल यूसुफ ने किस विषय पर चर्चा की? ऑप्शन ए में है रक्षा और सुरक्षा, बी ऑप्शन में है पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन, सी ऑप्शन में है व्यापार और निवेश, डी ऑप्शन में है खाद्य सुरक्षा। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दोस्तों, व्यापार और निवेश।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं, भारत सरकार किसे राष्ट्रीय महत्व के प्राचीन स्मारकों, पुरातात्विक स्थलों और अवशेषों का संरक्षण और रखरखाव करने के लिए जिम्मेवार, जिम्मेदार ठहराती है? ऑप्शन ए में है भूमि विकास विभाग, बी ऑप्शन में है प्राचीन संरक्षण मंत्रालय, सी ऑप्शन में है ऐतिहासिक स्मारक संरक्षण बोर्ड, डी ऑप्शन में है सांस्कृतिक एवं प्राचीनता मंत्रालय। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सांस्कृतिक एवं प्राचीनता मंत्रालय। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं सातवां नंबर, केंद्रीय कार्मिक लोक शिकायत एवं पेंशन राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने कब सुशासन सप्ताह 2023 का उद्घाटन किया और इस अवसर पर कौन-कौन से प्रमुख पहलुओं पर बातचीत की गई? ऑप्शन ए में है 15 दिसंबर 2023 शिक्षा और स्वास्थ्य, बी ऑप्शन में है 22 दिसंबर 2023 वित्त और अर्थव्यवस्था, सी ऑप्शन में है 19 दिसंबर 2023 प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत, डी ऑप्शन में है 25 दिसंबर 2023 सामाजिक क्षेत्र और भूमि सुधार। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, 19 दिसंबर 2023 प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत। उसके बाद का क्वेश्चन देख सकते हैं आठवां नंबर, एन एच ए आई ने किसके लिए नौ हज़ार तीन सौ चौरासी करोड़ रुपए में दो सौ तिहत्तर किलोमीटर की संयुक्त लंबाई के toll operate transport T O T bundle तेरह और चौदह को आवंटित किया है? ऑप्शन ए में है राज्य सड़क सड़क परिवहन विभाग, बी ऑप्शन में है national highway authority of India, C option में है भूतपूर्व सड़क निर्माण निगम, डी ऑप्शन में नेतृत्व स्थानीय विकास अभियंता। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा option number B, national highway authority of India. उसके बाद आप देख सकते हैं 19 दिसंबर की महत्वपूर्ण व ऐतिहासिक घटनाएँ क्या-क्या हुआ था। तो देखिए पहला पॉइंट में है किंग हेनरी द्वितीय ग्यारह सौ चौवन में इंग्लैंड के सम्राट बने। नेक्स्ट पॉइंट आप देख सकते हैं अमेरिका ने 1842 में हवाई को प्रांत के रूप में मान्यता दी। नेक्स्ट पॉइंट आपका देख सकते हैं अमेरिका में मौसम विज्ञान सोसाइटी की स्थापना 1919 में हुई। नेक्स्ट पॉइंट है उत्तर प्रदेश ऑटोमोबाइल संघ की स्थापना 1927 में हुई। नेक्स्ट पॉइंट है भारत के तीन क्रांतिकारियों पंडित राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला खां व ठाकुर रोशन सिंह को 1927 में ब्रिटिश सरकार ने फांसी पर लटकाकर मार दिया। नेक्स्ट पॉइंट आप देख सकते हैं सुकुमार ने सेन उन्नीस सौ अंठावन में भारतीय गणराज्य के मुख्य निर्वाचन आयुक्त, मुख्य चुनाव आयुक्त रहे। नेक्स्ट पॉइंट है गोवा 1961 में स्वतंत्र हुआ। नेक्स्ट पॉइंट है ब्राजील के शहर रियो दी जेनेरियो से उन्नीस सौ तिरासी में फुटबॉल के फीफा विश्व कप की चोरी हो गई। नेक्स्ट पॉइंट है ऑस्ट्रेलिया ने वेस्टइंडीज को हराकर 2000 में लगातार तेरहवां टेस्ट मैच जीता। नेक्स्ट पॉइंट है Canara bank H D F.
व बैंक ऑफ राजस्थान ने 2008 में आवास ऋण सस्ता करने की घोषणा की। नेक्स्ट पॉइंट है, पार्क ग्यून ने ग्यून हे 2012 में दक्षिण कोरिया की पहली महिला राष्ट्रपति बनी। उसके बाद आप देख सकते हैं 19 दिसंबर को जन्मे प्रसिद्ध व्यक्ति। तो देखिए पहला पॉइंट में है सीनियर मानवाधिकारों के लिए आजीवन संघर्ष करने वाले अमेरिकी नेता मार्टिन लूथर किंग का जन्म 1899 में हुआ। नेक्स्ट पॉइंट आप देख सकते हैं, भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति प्रतिभा देवी सिंह पाटिल का जन्म 1934 में हुआ। नेक्स्ट पॉइंट है आप देख सकते हैं, ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेट खिलाड़ी एवं कप्तान रिकी पोंटिंग का जन्म 1974 में हुआ। नेक्स्ट पॉइंट है, अमेरिकन फुटबॉल के खिलाड़ी जैक प्लमर का जन्म 1974 में हुआ। नेक्स्ट पॉइंट है, अमेरिकन अभिनेता जैक गाइलनहाल का जन्म 1980 में हुआ। उसके बाद देख सकते हैं दोस्तों 19 दिसंबर को हुए प्रसिद्ध व्यक्तियों के निधन यानी कि मृत्यु। तो देखिए पहला पॉइंट में है 1848 से 1856 तक भारत के गवर्नर जनरल रहे लॉर्ड डलहौजी का निधन 1860 में हुआ। नेक्स्ट पॉइंट आप देख सकते हैं, भारत के प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी अशफाक उल्ला खां का निधन 1927 में हुआ। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत की आज़ादी के लिए संघर्ष करने वाले क्रांतिकारियों में से एक ठाकुर रोशन सिंह का निधन 1927 में हुआ। लास्ट पॉइंट आप देख सकते हैं, ज्ञानपीठ पुरस्कार सम्मानित और प्रसिद्ध गुजराती साहित्यकार उमाशंकर जोशी का निधन 1988 में हुआ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।